दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं FIFINE के AmpliGame microphone के बारे में। ये microphone आता है FIFINE की तरफ से, जो कि एक gaming microphone है। इसके अंदर आपको RGB देखने को मिलती है और गेनिंग कंट्रोल भी इसके अंदर आपको देखने को मिलता है और Mic ऑन ऑफ का भी बटन इसके अंदर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और इसका प्राइस जो आता है वो अराउंड सत्ताईस सौ रुपये तक का आता है, सत्ताईस अट्ठाईस सौ रुपये में ये आपको देखने को मिल जाता है। और इसमें काफ़ी ज़्यादा कलर आते हैं, पिंक भी आता है, वाइट भी आता है, I think blue भी आता है, मतलब मैं आपको दिखा दूंगा, काफ़ी ज़्यादा कलर आते हैं। तो पहले तो हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, फिर देखते हैं कि इसमें क्या-क्या है। दोस्तों ये है हमारा FIFINE की तरफ से AmpliGame microphone, जिसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं A six V gaming microphone. इसमें फंक्शन कीज़ हैं, यहाँ पे बिल्ट इन साउंड कार्ड है और रेडिएंट RGB लाइटनिंग है। और पीछे इसके कुछ फीचर्स लिखे हैं जो आप देख सकते हैं, जो कि है tap to mute sensor, pop filter भी आता है, गेन कंट्रोल भी आता है, RGB लाइटनिंग भी आता है, प्लग एंड प्ले का ऑप्शन भी इसमें आपको देखने को मिलता है, मतलब डायरेक्टली यूएसबी वाला microphone है। तो जल्दी से हम इसको खोलते हैं और खोलते ही हमें यहाँ पर इसकी यूज़र गाइड देखने को मिल जाती है कि हमें इसे कैसे यूज़ करना है। तो अभी हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, इसको रखते हैं साइड में। यहाँ पर हमें देखने को मिलती है एक micro USB A to micro USB C cable. ये अच्छी बात है कि आजकल जो ये माइक्रोफोन्स हैं इसके अंदर USB C केबल्स आने लगी हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ रहती है। और यहाँ पर आपको ये microphone देखने को मिलता है, इसको भी अभी हम रखते हैं ज़रा साइड में। और यहाँ पर हमें देखने को मिलता है इसका स्टैंड, यहाँ पर हमें ये इसका स्टैंड देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा भारी लग रहा है, मतलब अच्छी क्वालिटी का लग रहा है, ऐसा नहीं कि हल्का सा स्टैंड दे दिया है, अच्छी क्वालिटी का ये स्टैंड लग रहा है। बाकी इसके अंदर कुछ है नहीं, तो इसको भी साइड में रखते हैं और इसको भी हम साइड में रखते हैं, इसकी भी हमें ज़रूरत नहीं है। और हम बात करते हैं इस microphone की जो FIFINE की तरफ से आता है। पहले मैं आपको इसको सेटअप करके दिखा देता हूँ, बड़ा सिंपल है। यहाँ पर हमें ये माउंट तो मिलता ही है, इसके अंदर बस हमें ये आपका अटैच कर देना है, बस सिंपली, और कुछ नहीं करना। इसको हम अटैच करेंगे और ये यहाँ पर ये अटैच हो जाएगा। और अब आप इसको बड़े आराम से रख सकते हैं कहीं भी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। आप कैसे भी इसको रख सकते हैं, थोड़ा ऊपर नीचे जैसे भी आप करना चाहें कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको पीछे USB C केबल देखने को मिल जाती है, तो यहाँ पर एक USB C केबल यहाँ पे लग जाएगी। और यहाँ पर ये USB केबल आपके लैपटॉप, मॉनिटर, जहाँ पे भी आपको लगानी है आप लगा सकते हैं। और यहाँ पर आपको एक पॉप फिल्टर देखने को मिलता है, जो कि आप निकाल भी सकते हैं, ऐसे करके सिंपली आप निकाल सकते हैं, और चाहें तो आप वापस भी लगा सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो दोस्तों ये है हमारा FIFINE का microphone, जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है पहली बार देखने में, मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं जो इसका स्टैंड है वो काफ़ी ज़्यादा भारी है, मतलब हैवी है। तो जब मैं इसको एक बार टेबल पर रख देता हूँ तो ये भरोसा आ जाता है कि भाई ये गिरेगा नहीं। जैसे मैं यहाँ पे रखता हूँ तो अब यहाँ पे भरोसा रहता है कि भाई ये गिरेगा नहीं। और यहाँ पर बात करूँ इस microphone की, तो ये पूरा प्लास्टिक का microphone है। जैसे यहाँ पर जो ये माउनो का Mic है जैसे आपको मिलता है, ये पूरा मेटल का मिलता है, लेकिन यहाँ पर ये आपको प्लास्टिक मिलता है। मतलब ये जो आपका माउंट भी है इसका वो भी प्लास्टिक का देखने को मिलता है, आगे की तो ये प्लास्टिक की होती है, और ये Mic भी आपको मोस्टली प्लास्टिक का देखने को मिलता है। लेकिन ये जो इसका स्टैंड है वो पूरा प्योर मेटल का देखने को मिलता है और काफ़ी ज़्यादा मजबूत देखने को मिलता है। मतलब ये मेटल नहीं, स्टेनलेस स्टील ही होगा और काफ़ी मजबूत लगता है कि हाँ मजबूत है। ऊपर का microphone प्लास्टिक का है, तो मुझे उससे कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि यार इसमें थोड़ा सा कभी-कभी करंट आ जाता है तो थोड़ा सा अर्थ मारता है, लेकिन यहाँ पर वो दिक्कत नहीं होगी क्योंकि ये पूरा प्लास्टिक का microphone है, तो आप हाथ लगाओगे तो ये करंट नहीं मारेगा। करंट नहीं मतलब एक्चुअली अर्थ नहीं मारेगा, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है। और यहाँ पर आपको पॉप फिल्टर देखने को मिलता है, तो यहाँ पर आप कुछ भी बोलेंगे तो वो बहुत आराम से आप बोल सकते हैं। जो ये पॉप फिल्टर होता है वो आपकी पी और ऐसी जो आवाज़ें होती हैं उनके लिए ये फ़िल्टर होता है, ताकि आपकी जो पीक्स हैं, जो आपकी आवाज़ में पीक्स हैं वो इसके अंदर नहीं जाएँ। अभी हम इसको लगा के देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये microphone जल चुका है, जैसा आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है चलते हुए। जैसा आप देख सकते हैं कि काफ़ी बोरिंग सा लगता है कि सिर्फ एक Mic रखा हुआ है, कोई कलर वगैरह नहीं जल रहा है। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है कि भाई इसमें लाइट चल रही है, मतलब R G B you know gaming के मामले में RGB तो काफ़ी ज़्यादा मस्ट है। और मैं बात करूँ तो यहाँ पर मुझे जो सबसे अच्छी चीज़ लगी ना वो है इसका ऑन ऑफ का फीचर, मतलब ये बेस्ट है। मैं इसके ऊपर रखूँगा, ये ऑफ हो गया। अब मैं इसके ऊपर दोबारा दबाऊँगा, ये ऑन हो गया। और ये कोई बटन नहीं है, ये सिर्फ एक टच सेंसर है। हल्का सा भी टच करेंगे ये ऑफ है, हल्का सा भी टच करेंगे ये ऑन है, मतलब आपको कोई बटन नहीं दबाना है। और ये काफ़ी ज़्यादा हल्का Mic है, तो आप अगर आप हाथ में पकड़ के भी कुछ बोलना चाहते हैं बहुत आराम से बोल सकते हैं। ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है, लेकिन मोस्टली ये गेमिंग के लिए काम आता है, तो आप इसको गेमिंग में यूज़ कर सकते हैं। और इसके साथ एक और फीचर है कि यहाँ पर आप इसके गेन को कम और बढ़ती कर सकते हैं, मतलब ये जो आप बोल रहे हैं इसको आप कम बढ़ती कर सकते हैं। आप कैसे करते हैं ये सारा अभी मैं दिखाता हूँ। अभी आवाज़ जो आ रही है वो माउनो से आ रही है, अब इस FIFINE के microphone से आएगी। और एक और चीज़ बता दूँ कि इसकी वॉल्यूम मैंने फुल कर रखी है बिल्कुल, तो अब जो आवाज़ आएगी अब वो इस microphone से आएगी। तो दोस्तों अब जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो ये FIFINE के microphone से सुन रहे हैं, जो कि अभी मैक्स वॉल्यूम पर है। एक बार मैं अभी आपको इसको उठा के दिखाता हूँ। तो अभी शायद मेरी आवाज़ कुछ ज़्यादा तेज़ होगी, मुझे नहीं पता कैसी आवाज़ आ रही होगी, लेकिन यहाँ पर आप गेन कंट्रोल कर सकते हैं ऐसे। जैसे ही मैं बोलता जाऊँगा अब आप देखिए आवाज़ मेरी हल्की होती चली आएगी, मे बी शायद म्यूट भी हो जाए, लेकिन जैसे मैं इसको कम करते चला जाऊँगा मेरी, और जैसे ही मैं इसको बढ़ाता जाऊंगा तो ये जो मेरी आवाज़ है वो बढ़ती चली जाएगी। तो ये अच्छी चीज़ है कि यहाँ पर आपको गेन कंट्रोल का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो अब आपको ये जो आवाज़ आ रही है इसी में से आ रही है, आप इसका एक साउंड टेस्ट समझ सकते हैं कि कैसा होगा। यहाँ पर आप खुद जज कर सकते हैं, मैं आपको इस वजह से सुना रहा हूँ कि आप खुद जज कर सकें कि इसकी आवाज़ कैसी है। आप इसको बहुत आराम से, नीचे सिर्फ एक बटन दिया गया है, आप इसको कम कर सकते हैं और यहाँ पर आप इसको खोल सकते हैं, मतलब बढ़ा सकते हैं। तो ऐसे आप बहुत आराम से इसके साथ खेल सकते हैं जब भी आपको आवाज़ अपनी तेज़ करनी हो या कम करनी हो। और आपको म्यूट करना है तो, और जैसे मैं इसको अनम्यूट करूंगा आपको मेरी आवाज़ आना शुरू हो जाएगी। तो ये काफ़ी कन्वीनियंस की बात है कि आप एक ही इशारे से इसकी वॉल्यूम घटा और बढ़ा सकते हैं, और एक ही बटन से, बटन भी नहीं बोलूँगा, सिर्फ एक टच सेंसर है, उसकी मदद से आप इसके microphone को ऑफ कर देते हैं। और सीरियसली काफ़ी ज़्यादा अच्छा microphone है। मैंने जितने भी microphone यूज़ करे हैं अभी तक, ये मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है कन्वीनियंसी के मामले में। मतलब यार हर चीज़ आपकी फिंगर टिप पर है, आप आराम से कर सकते हैं। आपको बार बार किसी सॉफ्टवेयर या अपने कीबोर्ड में जाने की ज़रूरत नहीं है कि भाई इसका Mic बंद करना है या इसकी वॉल्यूम तेज़ और कम करनी है, वो आप आराम से इसी microphone से कर सकते हैं। अभी इसका एक हम शॉक टेस्ट भी ले लेते हैं। अभी मैं इसको थोड़ा सा हिलाऊंगा, देखेंगे कैसा है।
तो आप इससे जज कर सकते हैं। अभी मैं टेबल को हिला रहा हूँ तो इसमें कितना शॉक रेजिस्टेंस है वो देख लेंगे आप। और मैं एक बार इस microphone को भी हिलाता हूँ तो यहाँ पर आप इसको टेस्ट कर सकते हैं कि इसका शॉक रेजिस्टेंस कैसा है। अगर मैं इसको थोड़ा बहुत हिलाऊँ तो उस हिसाब से जज कर सकते हैं कि अगर आप गेमिंग कर रहे हैं और आपसे ये थोड़ा सा हिल जाता है तो आपको कैसा एक्सपीरियंस मिलेगा। और ये अराउंड तीन हज़ार के अंडर आता है, तो उस हिसाब से भाई ये बहुत अच्छा है, मतलब जैसे ये फीचर्स दे रहा है और वॉल्यूम के हिसाब से मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लगा। आप जज कर सकते हो, मैं बहुत टाइम से ये माउनो का Mic यूज़ कर रहा हूँ और इससे मैं काफ़ी ज़्यादा खुश हूँ, लेकिन शायद अब मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद आने लगा है क्योंकि कन्वीनियंस के मामले में। एक और मेरे पास microphone था जो कि मेरे पास रखा हुआ है, I think वो यूरो का है, मतलब वो भी माउनो की कंपनी का है, वो भी काफ़ी ज़्यादा सही है कि आप उसका Mic ऑन ऑफ कर सकते हैं, उसमें भी काफ़ी सारे फीचर हैं, लेकिन ये मुझे ज़्यादा सही लगा, पता नहीं क्यों। एक तो लाइट है, आराम से कहीं भी इधर से उधर उठा के रख लो, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छे फीचर्स लगे हैं FIFINE की तरफ से। मैंने FIFINE का कोई भी microphone अभी तक यूज़ नहीं करा था, ये फर्स्ट microphone है। और पॉप फिल्टर भी इस हिसाब से दिया है कि आप आराम से उसको लगा सकते हो। इसके साथ भी एक पॉप फिल्टर आता है, लेकिन वो इतना बड़ा है कि अगर मैं वीडियो के अंदर उसको लेकर आऊँ तो मेरा आधा मुंह कवर हो जाए, तो वो इतना <laughs> बड़ा है। लेकिन इसके साथ FIFINE के साथ ये चीज़ नहीं है। मैं माउनो को भी यही बोलूँगा कि भाई पॉप फिल्टर लगाने तो ज़रा छोटे लगाओ, इतने बड़े बड़े पॉप फिल्टर लगाने की ज़रूरत नहीं है। और गेमिंग के मामले में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। मैं किसी भी दिन इसको बोलूँगा कि आप इसको ख़रीदें, बिल्कुल ख़रीदें, क्योंकि भाई तीन हज़ार रुपये के अंदर ये बहुत अच्छा है। ये आप इसमें कोई भी गेम खेल सकते हैं, आपको बस अपने लैपटॉप के अंदर या अपने मोबाइल के अंदर कोई भी डोंगल से आप इसको लगा सकते हैं और ये काफ़ी अच्छे से काम करेगा। आप इसको प्ले स्टेशन में यूज़ कर सकते हैं, आप इसको XBOX में यूज़ कर सकते हैं, आप इसको PC में यूज़ कर सकते हैं, आप इसको लैपटॉप में यूज़ कर सकते हैं, आप इसको मोबाइल में यूज़ कर सकते हैं, मतलब आपको हर जगह मिलेगा। बस मुझे यार कभी-कभी लगता है कि RGB कंट्रोल करने का कोई सिस्टम होना चाहिए था, क्योंकि यार मुझे बार-बार रंग बदलती हुई चीज़ें अच्छी नहीं लगती। मैं चाहता हूँ सिर्फ एक कलर में जलता रहे, जो कि ज़्यादा अच्छा लगता है। ये बार-बार जो कलर बदलते रहते हैं, कुछ कलर मुझे अच्छे लगते हैं, कुछ नहीं लगते हैं, बस एक ये चीज़ है। बाकी ये जो microphone है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट है, आप आराम से हाथ में पकड़ के भी अगर आपको किसी से बात करनी है तो वो भी कर सकते हो, बहुत आराम से कर सकते हो, क्योंकि ज़्यादा हैवी नहीं है। वहीं बात करूँ ये माउनो की या उरू कंपनी, उरू था पता नहीं कौन सी कंपनी का वो microphone था, उस वो थोड़ा हैवी था, तो आप उसको हाथ में ऐसे पकड़ नहीं सकते थे। और यहाँ पर आपको ग्रिप भी अच्छी मिल जाती है, तो आप आराम से पकड़ सकते हो, भारी नहीं है। और यहाँ पर कभी आपको अर्थ का फील नहीं होगा क्योंकि ये पूरा प्लास्टिक का है, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। और मेरा अगर इस पर हाथ लग जाए तो आप खुद देख सकते हैं कि आपको कैसा इफेक्ट देखने को मिलेगा। और नीचे तो मैंने आपको बता दिया। और बाकी एक और चीज़ कि इसके अंदर आपको USB type C port देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। हर microphone को, वैसे हर microphone को क्या, हर चीज़ को आजकल टाइम में USB type C हो जाना चाहिए, क्योंकि हर चीज़ मतलब हर सिग्नल आउटपुट USB type C आराम से कर लेता है। वो डिस्प्ले आउटपुट हो, वो ऑडियो आउटपुट हो, वो कोई भी हो, मतलब चार्जिंग वगैरह कुछ भी हो, बहुत आराम से कर सकता है। तो मुझे लगता है कि हर चीज़ आज के टाइम में यार हो जानी चाहिए। तो दोस्तों ये था इस microphone का रिव्यू। अगर आपको इसको ख़रीदना है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर आप जाके ख़रीद सकते हैं। अमेज़न पर आपको देखने को मिल जाएगा, आपको कई सारे कलर मिल जाएंगे, तो आप उस हिसाब से आप जाके ख़रीद सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक कर सकते हैं। अगर आपको मुझे कोई सुझाव देना हो या आपको कोई सवाल पूछना हो इस वीडियो से रिलेटेड या किसी भी चीज़ से रिलेटेड, वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और आपको ये कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गई हो वीडियो तो आप अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर सकते हैं भाई।
बिल्कुल करिए। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि भाई अभी तक कहाँ थे मुझे नहीं पता, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर दो क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी मददगार वीडियोस लाता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपको अगली video में, तब तक के लिए spread peace love and happiness.